आज इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे HTML के बारे में। HTML क्या होता है, किस प्रकार से हम HTML में कोडिंग करते हैं, टैग्स क्या होता है, किस तरह से हम कोडिंग को सेव करते हैं, ये सब कुछ हम क्या करेंगे HTML में सीखेंगे कि किस प्रकार से हम पूरा कोडिंग वाला काम पूरा करते हैं। ये हमारा HTML का फर्स्ट वीडियो है, फर्स्ट लेसन है। यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, धीरे धीरे बेसिक से लेकर एडवांस पूरा सीखेंगे कि किस तरह से हम HTML में पूरा कोडिंग करते हैं, किस तरह से एक वेब पेज रेडी करते हैं। तो उससे पहले हम लोग थोड़ा सा इस HTML का थ्योरी समझ लेते हैं, उसके बाद कुछ हम लोग कोडिंग करना सीखेंगे किस तरह से हम कोडिंग करेंगे। जस्ट हम लोग यहाँ पास अपना ओपन कर लिए थ्योरी। जस्ट यहाँ लिखा है क्या, what is HTML, ठीक है, मतलब HTML क्या है। तो सबसे पहले हम HTML का फुल फॉर्म समझ लेते हैं। तो HTML का फुल फॉर्म क्या होता है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज ये HTML का फुल फॉर्म है। अब HTML होता क्या है, तो लिखा है कि HTML एक, एक मार्कअप लैंग्वेज है जिसका इस्तेमाल वेब पेज को बनाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसका इस्तेमाल वेब एप्लीकेशन बनाने के लिए किया जाता है। HTML में बहुत सारे टैग्स होते हैं जिसका इस्तेमाल करके हम अपने वेब पेज को आसानी से बना सकते हैं। मतलब कि HTML का जो हम यूज करते हैं क्या, एक वेब पेज, वेब पेज मतलब क्या, इंटरनेट का पेज बनाने के लिए करते हैं, इंटरनेट का पेज बनाने के लिए, या कुछ कुछ एप्लीकेशंस हो गया, कोई सॉफ्टवेयर हो गया, या कोई गेम्स हो गया, ये सब बनाने के लिए हम क्या करते हैं, HTML का यूज करते हैं। मतलब उसमें बहुत सारा कोडिंग्स करते हैं, तब जाके हमारा एक इंटरनेट का एक पेज रेडी होता है, एक गेम्स रेडी होता है, एक एप्लीकेशन रेडी होता है। जैसे मान के चलिए कि हम यहाँ पास देखिए ब्राउजर में ये गूगल ओपन किए हैं, ठीक है, तो ये जो गूगल दिख रहा है ये ऐसे नहीं दिख रहा है, इसमें कोडिंग किया हुआ है, तब जाके ये शो कर रहा है। जैसे कोडिंग को हमको देखना है तो जस्ट इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ देखिए शो कर रहा है व्यू पेज सोर्स, इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पास बहुत सारा ये कोडिंग दिखा दिया है, HTML का कोडिंग दिखा दे रहा है। देखिए यहाँ पर शो कर रहा है HTML, ये देखिए HTML, ये सब, ये देखिए पूरा ये सब शो कर रहा है, ठीक है। तो ये सब पूरा कोडिंग से हमारा क्या हुआ है, ये पूरा रेडी हुआ है, जो पेज दिख रहा है, ठीक है, पूरा कोडिंग से ये रेडी हुआ है, जो गूगल शो कर रहा है पूरा कोडिंग यहाँ पास HTML का हुआ है, तब जाके ये पूरा डिटेल शो कर रहा है, ठीक है। तो इसी तरह से हम लोग सीखेंगे किस सब प्रकार से कोडिंग करेंगे HTML में, और हम भी एक अच्छा सा वेब पेज रेडी करेंगे, एक अच्छा सा एप्लीकेशन, एक अच्छा सा गेम्स, धीरे धीरे हम लोग एक सब सीखेंगे। जैसे और कुछ थोड़ा सा समझ लेते हैं। अब यहाँ लिखा है कि HTML कोड को लिखने के लिए किसी विशेष सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं होती, इसके लिए हमें नोटपैड और वेब ब्राउजर की जरूरत होती है, जो कि हमारे कंप्यूटर पर पहले से मौजूद होता है। मतलब हमको HTML coding करना है तो हमको अलग से कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। नोटपैड, नोटपैड सॉफ्टवेयर हमारे सिस्टम में पहले से रहता है, और वेब ब्राउजर मतलब इंटरनेट को चलाने के लिए जो ब्राउजर होता है, जैसे गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स और कोई भी ब्राउजर, तो उसके द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, नोटपैड में हम कोडिंग करते हैं और उस कोडिंग को हम लोग देखते हैं किसमें, तो वेब ब्राउजर में देखते हैं, ठीक है।
उसी तरह लिखा है कि HTML की कोडिंग जब हम करते हैं और उसको जब सेव करते हैं तो जब हम वेब ब्राउजर में रन करते हैं तो HTML web browser को यह बताता है कि वेब पेज में मौजूद कंटेंट को किस प्रकार दिखाना है। मतलब कि जब हम HTML का जो कोडिंग है नोटपैड में करेंगे, तो जब हम नोटपैड में कोडिंग करेंगे और उसको सेव करके हम वेब ब्राउजर में क्या करेंगे, रन करेंगे, तो जो भी हम कोडिंग किए हैं नोटपैड में वो कोडिंग क्या करेगा, वेब ब्राउजर में दिखाएगा कि आप क्या कोडिंग किए हैं और उसका आउटपुट वहां वहां वेब ब्राउजर में शो करेगा। उसी तरह लिखा है कि HTML का फाइल का एक्सटेंशन डॉट HTML होता है, ठीक है, अर्थात इसके फाइलों को हम डॉट HTML लगाकर सेव करते हैं। मतलब जब भी हम नोटपैड में कोडिंग किए, ठीक है, अब उस फाइल को सेव करना है तो डॉट HTML लगा के हम सेव करेंगे। मतलब कोई भी नाम डालेंगे फिर उसके बाद डॉट HTML करेंगे, तब हमारा वो कोडिंग सेव होगा, तब उसको हम वेब ब्राउजर में जाकर रन कर सकते हैं और जो कोडिंग है उस हिसाब से वहां पर शो करेगा, ठीक है। उसी तरह शो करा HTML टैग्स। तो HTML में टैग्स क्या होता है, तो HTML टैग्स तीन भाग होते हैं, पहला ओपनिंग टैग, टैग, दूसरा कंटेंट और तीसरा क्लोजिंग टैग। लेकिन कुछ टैग्स भी ऐसे होते हैं जिनका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता। जब भी हम HTML में कोडिंग करते हैं तो टैग्स बनाने पड़ते हैं, क्योंकि इसमें हम बिना टैग्स के कोई काम नहीं कर सकते हैं। सभी HTML टैग्स को ये यहाँ पास हमारे पास शो कर रहा है सिंबल लेस देन और ग्रेटर देन, इन ब्रैकेट में हम लिखते हैं। मतलब कि जब हम HTML का कोडिंग करेंगे, कोडिंग किसमें करेंगे, नोटपैड सॉफ्टवेयर में करेंगे, तो जो भी कोडिंग करेंगे हम लेस देन ग्रेटर देन में काम होगा। ये क्या हो गया, हमारा टैग हो गया। जैसे एग्जांपल है, देखिए यहाँ पर जैसे हमारे पास लिखा है HTML, तो ये HTML हमारे पास क्या है, लेस देन ग्रेटर देन में बंद है, ठीक है। ये HTML less than greater than में, ये हेड हो गया लेस देन ग्रेटर देन में, यहाँ जैसे H1 लिखा और यहाँ जैसे टेक्स्ट कुछ भी टेक्स्ट लिख सकते हैं, और ये भी हमारा क्या है, बंद है यहाँ पास टैग। तो ये जो लेस देन ग्रेटर देन हमारे पास बन रहा है, ये हमारा क्या हो गया, टैग्स हो गया, ठीक है। तो ये हमारा HTML हो गया। अब इसका हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल देखते हैं कि किस तरह से हम एक वेब पेज रेडी कर सकते हैं। तो जस्ट हमको कोडिंग करने के लिए हमको नोटपैड ओपन करना पड़ेगा। तो नोटपैड मिलेगा कहाँ, तो जस्ट स्टार्ट बटन पे क्लिक करेंगे यहाँ पास, ठीक है, और यहाँ सर्च करेंगे नोटपैड, यहाँ लिखना है टाइप here to search, यहाँ पास notepad N O T E P A D notepad search करेंगे तो यहाँ पास हमारे पास देखिए ये नोटपैड आ जाएगा। या फिर हम जस्ट विंडो प्लस आर करके विंडो प्लस आर करेंगे और यहाँ पास भी हमको क्या लिखना है, notepad N O T E P A D ये लिखना है और जस्ट ओके करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास देखिए यहाँ पास से क्या हो जाएगा, ये नोटपैड ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब जो भी कोडिंग वाला काम करना है हमको यही करना है, ठीक है। तो जैसे हम कुछ कोडिंग्स करते हैं।
तो जैसे फर्स्ट जो कोडिंग होता है लेस देन में हमारे पास डॉट HTML, ठीक है, फर्स्ट जो कोडिंग होता है लेस देन में HTML लिखे। अब जब हमें यहाँ पास लेस देन HTML किया तो यहाँ पास ग्रेटर देन से हमको बंद करना होगा, फिर इंटर करेंगे। अब यहाँ पास फिर से लेस देन किए, अब वहां पर जो ऊपर में HTML लिखे हैं इसको हमको नीचे स्लैश लगा के क्या करना पड़ता है, बंद करना पड़ता है। तो जैसे हम स्लैश लगा दिए यहाँ पास और HTML करके यहाँ पास बंद कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पास इंटर करेंगे, अब जो भी कोडिंग करना है इसी के अंदर काम करना है, ठीक है। मतलब स्टार्टिंग में HTML होगा और उसको हमको क्या करना होगा, स्लैश लगा कर नीचे बंद करना होगा। और ये पूरा काम कैसे होगा, लेस देन ग्रेटर देन में होगा, ठीक है। अब जैसे हम यहाँ पास HTML लिखे, अब यहाँ पास हम HTML क्यों लिखे, HTML इसलिए लिखे ताकि ये क्या करता है कि पूरे पेज को डिफाइन करता है, ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पास HTML लिखे। अब यहाँ पास हम लिखेंगे क्या, जैसे लिख लेते हैं हम लोग हेड, ठीक है, लेस देन ग्रेटर देन में हम लोग हेड लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद जस्ट हम लोग एंटर करते हुए और नीचे आकर हम लोग यहाँ पास जस्ट हेड को हम लोग क्या करेंगे, बंद करेंगे स्लैश से, ठीक है। अब यहाँ पास हम हेड क्यों लिखे, हेड इसलिए लिखे ताकि यह क्या होता है, एक एलिमेंट होता है, एक कंटेनर होता है, ठीक है, जिसका इस्तेमाल वेब पेज की अतिरिक्त जानकारी को स्टोर करने के लिए किया जाता है, इसलिए हम लोग यहाँ पास क्या लिखे, हेड लिखे, ठीक है। उसी तरह जैसे हम लोग इंटर करेंगे और यहाँ पर जैसे हम लिख लेते हैं टाइटल, टाइटल लिखे, ठीक है, लेस देन ग्रेटर देन में टाइटल लिखे। अब यहाँ टाइटल हमको क्या दिखाना है, टाइटल मीन्स मतलब जैसे हमारे पास ये नोटपैड लिखा है तो यहाँ पास इसका देखिए टाइटल यहाँ पर शो कर रहा है, क्या टाइटल शो कर रहा है, अनटाइटल्ड यहाँ पर शो कर रहा है, अनटाइटल्ड यहाँ पर शो कर रहा है। तो उसी तरह जस्ट हम यहाँ पर टाइटल लिखेंगे। अब टाइटल में हमको क्या शो करेगा, जैसे मान चलिए हम टाइटल में लिख लिया यहाँ पर PG Computer Education, ये हम लिख लिए, ठीक है। अब जस्ट हम जो ये टाइटल लिखे हैं इस टाइटल को हमको लास्ट में यहाँ पर बंद करना पड़ेगा स्लैश लगा के, तो जस्ट हम लोग यहाँ पर टाइटल को बंद करेंगे, ये बंद कर दिए, ठीक है। इंटर करेंगे फिर लेस देन में। अब जैसे मान चलिए यहाँ पर कुछ टैक्स हम लोग लिखते हैं, जैसे हम लोग यहाँ पर लिखे बी, बी क्यों, बी मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, मतलब जो भी टैक्स लिखेंगे बोल्ड होगा। तो जैसे बी लिखे लेस देन ग्रेटर देन में, अब क्या बोल्ड कराना है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं हाय I am Pankaj Gupta, ये हम लोग लिख लिए, ठीक है। अब जैसे हम लोग लिखे यहाँ पास बी, अब यहाँ लिख लिए कोई भी टैक्स यहाँ पास लिख सकते हैं अपने हिसाब से। तो जैसे लिखे hi I am Pankaj Gupta, ठीक है। अब इस जो बी लिखे, इस बी को हमको यहाँ पास लास्ट में बंद करना पड़ेगा स्लैश लगा के, ठीक है। तो जैसे हम लोग बी लिखे और इसको हमको स्लैश लगा के बंद करेंगे, ठीक है। इस तरह से हम लोग यहाँ पास बंद किए। उसी तरह से फिर इंटर किए। अब जैसे फिर से हम लोग यहाँ पास लिख लेते हैं क्या, इटैलिक, तो उसके लिए हमको कोडिंग देना पड़ेगा आई, ठीक है। आई देंगे तो क्या होगा, इटैलिक होगा, मतलब तिरछा होगा। अब क्या इटैलिक कराना है, तो यहाँ पास जैसे हम यहाँ पास लिखते हैं वेलकम माय यूट्यूब चैनल।
यूट्यूब चैनल, यहाँ पास लिख लिए हम लोग, स्टार्टिंग में आई दिए, मतलब इटैलिक करेगा। क्या इटैलिक करेगा, तो जो हम ये टेक्स्ट लिखे वेलकम माय यूट्यूब चैनल, ठीक है। अब इसको हम लोग बंद करेंगे, ठीक है, वापस लेस लगा के हम लोग यहाँ पास इसको बंद कर दिए, ठीक है। उसी तरह और जैसे हम लोग लिख लेते हैं, जैसे यहाँ पास लिख लेते हैं एच वन, ठीक है, लेस देन ग्रेटर देन में हम लिख लिए एच वन लिखे। एच वन मतलब क्या चीज का, तो मतलब एच वन इस, एच वन इसलिए किए तो कि हेडिंग, मतलब जो टेक्स्ट लिखे हुए क्या करेगा, हेडिंग के रूप में दिखाएगा, ठीक है। तो जैसे हम लोग यहाँ पर एच वन कर दिए, अब यहाँ पर जैसे लिख लेते हैं प्लीज सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल, ठीक है, ये हम लिख लिए। अब जस्ट इसको हम लोग को क्या करना है, बंद करना है। तो जैसे हम यहाँ पर स्लैश लगा के एच वन करके इसको बंद कर देते हैं ये, ठीक है। इतना हम लोग कोडिंग किए, मतलब कोडिंग क्या किया है, जैसे HTML लिखे, अब यहाँ जो भी HTML, यहाँ पर जो भी HTML लिखे उसको हमको स्लैश लगा के हमको यहाँ पर बंद करना होगा, ठीक है। उसी तरह हम लोग यहाँ पास हेड लिखे तो हेड को भी हमको लास्ट में स्लैश लगा के बंद करना होगा। अब जो भी कोडिंग करना है हमको इस दोनों के अंदर ही करना है, ठीक है। अब यहाँ जैसे हम लिखे टाइटल, ठीक है, टाइटल लिखे यहाँ पास PG Computer Education, ठीक है। तो ये टाइटल कहाँ शो करेगा, तो ये टाइटल हमारा ऊपर, जब इसको हम रन कराएंगे तो ऊपर ब्राउजर में यहाँ पर शो करेगा। जैसे ये हमारे पास नोटपैड में ये शो करा, उसी तरह ये ब्राउजर में शो करेगा। और उसके अंदर जैसे हम लोग यहाँ पास कोड लिख लिए क्या, बी मतलब बोल्ड, ठीक है, ये बोल्ड क्या बोल्ड करेगा, तो जैसे यहाँ पास लिख लिया हाय पंकज गुप्ता, इसको क्या करेगा, बोल्ड करेगा। बोल्ड का कोडिंग क्या हो गया, बी हो गया। उसी तरह इटैलिक करेगा क्या, ये जो हम लिखे वेलकम माय यूट्यूब चैनल, ये टेक्स्ट को क्या करेगा, इटैलिक करेगा। उसी तरह एच वन की ये क्या करेगा, जैसे ये एच वन मतलब हेडिंग के रूप में जो भी टेक्स्ट हम लिखे हैं उसको हेडिंग के रूप में ये शो करेगा, ठीक है। तो हम इतना कोडिंग लिख लिया, अब इसको जस्ट सेव करके देखते हैं और रन करा कर देखते हैं कि किस तरह से ये शो कर रहा है। जस्ट सेव करने के लिए फाइल में जाएंगे और यहाँ पर शो करा है सेव एज, सेव एज पे क्लिक करेंगे। अब जैसे हमको सेव कहाँ करना है, तो जैसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं डेस्कटॉप। अब यहाँ पर हमको ध्यान देना है, ठीक है, यहाँ पर जैसे क्या नाम से सेव करना है, तो जैसे हम डाल देते हैं वेब पेज, ठीक है, वेब पेज डाल दिए। अब जो भी नाम से सेव करना होगा वो नाम डाल देंगे। अब यहाँ पर हमको ध्यान देना कि उसके बाद डॉट एच टी एम एल हमको लिखना जरूरी है, ठीक है। जो भी नाम से सेव करना करेंगे, फिर उसके बाद डॉट एच टी एम एल करेंगे, तब ये क्या होगा, अच्छे से सेव होगा। तो ये कर दिए। उसके बाद जस्ट हमको सेव पे क्लिक करना है, ठीक है। तो ये हमारे पास ये सेव हो गया। अब ये जो कोडिंग है, इस कोडिंग को भी क्लोज नहीं करें, इसको बस मिनिमाइज कर दीजिए या साइड में रख दीजिए। तो जैसे हम जैसे यहाँ पर सेव किए तो देखिए यहाँ पास हमारे पास ये, ये शो कर रहा है, वेब पेज नाम से ये शो कर रहा है। अब इसको हम लोग क्या करते हैं, इसको ओपन करते हैं, देखते हैं कि किस तरह से आउटपुट ये शो कर रहा है।
तो ये देखिए हमारे पास कुछ इस तरह से हमारे पास ये शो करा है जो हम लोग कोडिंग वहां पर किए हैं, ठीक है। ये देखिए I am Pankaj Gupta, welcome my YouTube channel, ठीक है। और यहाँ देखिए, ये देखिए यहाँ पर सबसे पहले PG Computer Education, ये किस तरह कैसे शो कर रहा है, क्योंकि हम टाइटल लगा है। जैसे ये देखिए कोडिंग, ठीक है, देखिए यहाँ पर जैसे टाइटल शो कर रहा है, टाइटल हम लोग क्या लिखे थे, PG Computer Education, तो टाइटल में हमारे पास ये शो कर रहा है PG Computer Education, मतलब टाइटल का कोडिंग क्या हो गया, ये कोडिंग हो गया। अगर कुछ भी हमको टाइटल देना है तो इस तरह से हमको लिखना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर शुरू में को शो करा है कि I am Pankaj Gupta, ये बोल्ड में शो करा है क्योंकि हम यहाँ पास बी करके यहाँ पास किए इसलिए बोल्ड में शो कर रहा है, ठीक है। उसी तरह जस्ट यहाँ पास लिख रहा है वेलकम माय यूट्यूब चैनल, ठीक है। तो देखिए इटैलिक में शो कर रहा है, तो हम लोग यहाँ पास किए हैं क्या, इटैलिक में आई के वेलकम माय यूट्यूब चैनल, तो यहाँ पास इस तरह से शो कर रहा है। अब यहाँ जैसे देखिए एच वन लिखे हैं तो please subscribe my YouTube channel, H one मतलब हेडिंग के रूप में। तो देखिए यहाँ पास क्या हो रहा है, हेडिंग के रूप में ये चीज शो कर रहा है, ये देखिए इस तरह से ये शो कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या किए यहाँ पास HTML कोडिंग हम लोग यहाँ पास नोटपैड में किए, ठीक है। तो ये हमारा पास क्या था, ये स्टार्टिंग एक बेसिक कोडिंग था। धीरे धीरे हम लोग क्या करेंगे, एडवांस हम लोग कोडिंग करना सीखेंगे। ये हमारे पास फर्स्ट लेसन था। धीरे धीरे हम लोग एडवांस लेवल पे हम लोग क्या करेंगे, कोडिंग करना सीखेंगे, किस तरह से हम लोग HTML में कोडिंग करेंगे। तो आई होप ये वीडियो को समझ में आ गया। अगर वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, comment करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.